नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक चौरसिया। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Coinswitch Kuber ऐप में पैसे जो है डिपॉजिट कैसे कर सकते हो। तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे, Coinswitch Kuber ऐप में पैसे डिपॉजिट करने का जो ऑप्शन है वो अब जो है हटा दिया गया है। अब आप अपने Coinswitch Kuber ऐप में यूपीआई से पैसे जो है डिपॉजिट नहीं कर सकते हो, जिसको लेके लोग जो है परेशान हो रहे हैं और अपने Coinswitch Kuber ऐप में पैसे जो है डिपॉजिट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको परेशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Coinswitch Kuber ऐप में पैसे जो है डिपॉजिट कैसे कर सकते हो। तो गाइस, Coinswitch Kuber ऐप में पैसे डिपॉजिट करने के लिए सबसे पहले आप अपने Coinswitch Kuber ऐप को कर लेना ओपन। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले इसमें चेक कर लेना है कि आपने अपने Coinswitch Kuber ऐप में कौन सा बैंक अकाउंट जो है ऐड कर रखा है। इसको करने के लिए आप यहाँ पे प्रोफाइल पे आ जाना। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा बैंक अकाउंट का, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद आप यहाँ से चेक कर लेना कि आपने Coinswitch Kuber ऐप में कौन सा बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है। अगर आपने कोई दूसरा बैंक अकाउंट ऐड कर रखा होगा पेटीएम पेमेंट्स बैंक को छोड़ के, तो यहां से आपको एडिट करके चेंज करना होगा। यहां पे आपको अपने Coinswitch Kuber ऐप में सबसे पहले तो अपने Paytm payments bank bank account को ऐड करना होगा। तो अगर आपने कोई और बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है पेटीएम पेमेंट्स बैंक को छोड़ के, तो यहां से आप एडिट करके जो है चेंज करके यहां पे पेटीएम पेमेंट्स बैंक को ऐड कर लेना सबसे पहले Coinswitch Kuber ऐप में। तो सबसे पहले आप इसको कर लेना। इसको करने के बाद आप जो भी पेटीएम पेमेंट्स बैंक ऐड करना वो आपका ऑन होना चाहिए, मतलब कि चालू होना चाहिए। तो इसके लिए ऐड करने के बाद आपको पोर्टफोलियो पे आ जाना होगा। उसके बाद यहाँ पे डिपॉजिट आईएनआर पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटर अमाउंट में अमाउंट डाल देना होगा कि कितने पैसे आप इसमें डिपॉजिट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे सौ रुपये डाल के डिपॉजिट पे क्लिक करता हूं। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे डिपॉजिट करने का जो प्रोसेस है वो अब बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे आप जो है यूपीआई से पैसे जो है डिपॉजिट नहीं कर पाओगे, ओनली आप जो है बैंक ट्रांसफर कर सकते हो और यूपीआई से ऐड नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे बैंक ट्रांसफर से ऐड करने के लिए आप इस पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप बात जो है ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे आपको पैसे ऐड करने के लिए अपने बैंक अकाउंट से पैसे इस वाले बैंक अकाउंट में आपको ट्रांसफर करने होंगे। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर मिल जाएगा, बैंक नेम मिल जाएगा, आईएफएससी कोड मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपने बैंक अकाउंट से इस वाले अकाउंट में पैसे जो है ट्रांसफर करने होंगे Coinswitch Kuber ऐप में पैसे जो है डिपॉजिट करने के लिए। तो आपको इसके लिए बस यहाँ से सिंपल सा एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। उसके बाद आपको अपना पेटीएम ऐप ओपन कर देना है। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, पैसे आपको उसी बैंक अकाउंट से इसमें ट्रांसफर करने हैं जो बैंक अकाउंट आपने इसमें Coinswitch Kuber ऐप में ऐड कर रखा है। जैसा कि आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि आप पैसे उसी बैंक अकाउंट से ऐड कर सकते हो जिस बैंक अकाउंट को आपने Coinswitch Kuber ऐप में ऐड कर रखा है। गाइस, जैसा कि आपने Coinswitch Kuber ऐप में पेटीएम पेमेंट्स बैंक को ऐड कर रखा है तो आप उसी पेटीएम पेमेंट्स बैंक से ही ट्रांसफर करोगे पैसे Coinswitch Kuber ऐप में, तभी आपको पैसे जो है मिल पाएंगे। अदरवाइज आप किसी दूसरे बैंक से करोगे तो आपका पेमेंट जो है फेल्ड हो जाएगा और आपका पैसा जो है रिफंड कर दिया जाएगा। तो आप उसी पेटीएम पेमेंट्स बैंक को ओपन कर लेना जो भी बैंक आपने Coinswitch Kuber ऐप में ओपन कर रखा होगा, ऐड कर रखा होगा। तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक में आ जाना। उसके बाद आप अपने पेटीएम से जो है पैसे ट्रांसफर कर देना। ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले आप बैंक नेम जो है सेलेक्ट कर लेना जो कि आईडीबीआई बैंक है। उसके बाद अकाउंट नंबर आप यहां से कॉपी करके वहां पे डाल देना। उसके बाद आईएफएससी कोड भी आप यहां पे डाल देना। उसके बाद अकाउंट होल्डर नेम में आपको यहां पे बेनिफिशियरी नेम में जो भी नेम दिखे वही नेम आप जाके अकाउंट होल्डर नेम में डाल देना। उसके बाद री एंटर अकाउंट नंबर में फिर से अकाउंट नंबर डाल के अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक से सौ रुपए जो है उसमें ट्रांसफर कर देना। जितने भी पैसे आप डिपॉजिट करना चाहते हो उतने पैसे आप यहां से ट्रांसफर कर देना। इसको जैसे ही आप कर दोगे वैसे ही दो तीन मिनट के बाद आपका जो पैसा होगा वो आपके Coinswitch Kuber ऐप में सक्सेसफुली डिपॉजिट कर दिया जाएगा। अब गाइस आप जो है एक बात यहाँ पे ध्यान रखना, अगर आप अपने Coinswitch Kuber ऐप में पैसे ट्रांसफर करते वक्त किसी और बैंक अकाउंट से पैसे जो है ट्रांसफर करते हो, जो बैंक अकाउंट आपने Coinswitch Kuber ऐप में ऐड नहीं किया है, तो आपका पेमेंट जो है फेल्ड हो जाएगा। आपका पेमेंट खाली उसी बैंक अकाउंट से हो सकता है जो बैंक अकाउंट आपने Coinswitch Kuber ऐप में ऐड किया होगा, उसी बैंक अकाउंट से आप जो है पैसे इसमें डिपॉजिट कर सकते हो। तो ये चीज आप बिल्कुल ही ध्यान में रखना दोस्तों। बाय चांस अगर आपका पैसा जो है कट जाता है और आपका इसमें डिपॉजिट नहीं होता है तो आपको परेशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है, थोड़ी देर में आपका पैसा जो है रिफंड कर दिया जाएगा। तो इसको लेके आपको परेशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो गाइस ऐसे करके आप बहुत ही आसानी से अपने Coinswitch Kuber ऐप में पैसे जो है डिपॉजिट कर सकते हो। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले।